अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं हूं kamran और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूवर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। डियर व्यूवर्स, आज जिस टेस्ट पर मैं बात करूंगा तो उसे कहा जाता है glucagon test, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है और आप लोग को इसका समझना बहुत ज़रूरी है। तो डियर व्यूवर्स, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो वो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। जो नीचे रेड का सब्सक्राइब का बटन आपको दिख रहा है तो उसको कर दीजिए आप क्लिक, ताकि आपको टाइम पर हमारे हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। तो डियर व्यूवर्स, चलते हैं और स्टार्ट करते हैं glucagon test. डियर व्यूवर्स, सबसे पहले हम इस चीज़ को समझेंगे कि glucagon है क्या। glucagon बेसिकली एक peptide Hormone है। पेप्टाइड से मतलब क्या है कि ये प्रोटीन है इन नेचर। इसे कौन बनाता है? तो glucagon hormone बनाता है Alpha cells. Alpha cells मौजूद होते हैं Islet's of Langerhans में, और आइलेट ऑफ लैंगरहैंस जो हैं ये सेल्स हैं pancreas के। डियर व्यूवर्स, अभी बात करते हैं कि glucagon hormone का फंक्शन क्या है। तो glucagon hormone हमारे जिस्म में Hypoglycemia नहीं होने देता, यानी हमारे जिस्म में जो ग्लूकोज है, जो शुगर है, उसका लेवल कम हो तो उससे रोकता है ये जिस्म को, ताकि हमें Hypoglycemia ना हो। तो ये कैसे करता है? तो ये जब भी हम बाहर खुराक से कार्बोहाइड्रेट नहीं लेते, शुगर नहीं लेते, ग्लूकोज नहीं लेते, तो हमारे जिस्म में Hypoglycemia होने का ख़तरा होता है। तो इस टाइम पर glucagon hormone खून में रिलीज़ हो जाता है, आ जाता है और वो एक प्रोसेस स्टार्ट कर देता है और इस प्रोसेस को कहा जाता है ग्लाइकोजिनोलिसिस, जिसमें जो स्टोर्ड ग्लूकोज होता है ग्लाइकोजन की शक्ल में जो मौजूद होता है लिवर में और मसल्स में, तो उसकी ब्रेकडाउन स्टार्ट हो जाती है और उससे ग्लूकोज बनना शुरू हो जाता है। वो ग्लूकोज आ जाता है खून में और खून से वो ग्लूकोज मिल जाता है सेल्स को। किस मकसद के लिए? ताकि सेल्स को एनर्जी मिल सके। तो जब सेल को एनर्जी मिल जाती है तो जिस्म में Hypoglycemia नहीं होता, यानी कि शुगर का जो लेवल है वो फिर कम नहीं रहता और वो बैलेंस हो जाता है। डियर व्यूवर्स, अभी बात करेंगे कि glucagon test के लिए सैंपल कलेक्शन कैसे की जाती है। तो नॉर्मली तीन से पाँच एम एल blood लिया जाता है ईडीटीए ट्यूब में, जिसे लेवेंडर टॉप ट्यूब भी कहा जाता है और जिसे पर्पल टॉप ट्यूब भी कहा जाता है। डियर व्यूवर्स, एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि आप मरीज़ को पहले से बता दोगे कि कम अज़ कम आठ या दस घंटे तक उसने कुछ नहीं खाना और फिर वो फास्टिंग पर आएगा और उससे सैंपल लिया जाएगा और फिर टेस्ट परफॉर्म किया जाएगा। डियर व्यूवर्स, अभी आते हैं नॉर्मल वैल्यू पर कि glucagon की नॉर्मल वैल्यू खून में कितनी होती है। तो जो नॉर्मल वैल्यू है glucagon की तो वो होती है पचास से लेकर सौ पिकोग्राम पर मिलीलीटर तक, या फिर तीस से लेकर दो सौ दस मिलीग्राम पर लीटर तक, या फिर 50 से लेकर 100 नैनोग्राम पर लीटर तक। डियर व्यूअर्स, अभी बात करते हैं उन कंडीशंस पर, उन बीमारियों पर जिसमें glucagon का लेवल खून में बुलंद हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। तो सबसे पहली कंडीशन जो है उसे कहा जाता है glucagonoma, और glucagonoma जो है ये अल्फा सेल्स में ट्यूमर हो जाता है जो कि बहुत कम पेशेंट्स में होता है, जिसकी वजह से glucagon का लेवल खून में बुलंद हो जाता है। इसके अलावा फ्यूक्रोमोसाइटोमा में भी glucagon का लेवल खून में बुलंद हो जाता है। फ्यूक्रोमोसाइटोमा क्या है, तो इसमें भी ट्यूमर बन जाता है जो एड्रीनल ग्लैंड है वहां पर, और उसकी वजह से जो एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन है तो उसका लेवल खून में बुलंद हो जाता है, जिसकी वजह से इंसुलिन सप्रेस हो जाता है और glucagon का लेवल खून में बुलंद हो जाता है। इसके अलावा सिवियर स्ट्रेस में भी इंक्रीज होता है, रीनल फेलियर में भी इंक्रीज होता है, एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस में भी इंक्रीज होता है और अनकंट्रोल्ड डायबिटीज मिलाइटस में भी जो glucagon का लेवल है वो खून में बुलंद हो जाता है। डियर व्यूअर्स, अभी उन मेडिकल कंडीशंस पर बात करेंगे जिसमें glucagon का लेवल खून में कम हो जाता है। तो सबसे पहली जो कंडीशन है तो वो है इडियोपैथिक glucagon डिफिशिएंसी। इडियोपैथिक का मतलब ये है कि इसका कोई भी काज नहीं होता, अननोन काज होता है, कोई समझ नहीं आ रही होती कि किस वजह से glucagon का लेवल कम हो गया है, तो इसकी वजह से जो glucagon का लेवल है वो खून में कम हो जाता है। इसके अलावा क्रॉनिक पेनक्रियाटाइटिस में भी glucagon का लेवल कम हो जाता है और सिस्टिक फाइब्रोसिस में भी glucagon का लेवल कम हो जाता है। सिस्टिक फाइब्रोसिस एक डिजीज है हेरिडिटरी, ठीक है, और ये मोस्टली लंग को इफेक्ट करता है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को इफेक्ट करता है, जिसमें थिक और स्टिकी म्यूकस बनना शुरू हो जाता है और वो म्यूकस आकर फंस जाता है लंग्स में, जिसकी वजह से pancreas में भी ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है और अगर pancreas में बंदिश हो जाए तो फिर glucagon का जो हार्मोन है वो फिर नहीं बनेगा, जिसकी वजह से glucagon का लेवल खून में कम हो जाता है। इसके अलावा वेट लॉस में भी glucagon का लेवल कम होगा, डायबिटीज टाइप वन, टाइप टू में भी glucagon का लेवल खून में कम होगा, और या अगर पेनक्रियाटेक्टोमी की जाए यानी ऑपरेशन के थ्रू अगर pancreas को निकाल दिया जाए तो ऐसे पेशेंट्स में भी glucagon डिफिशिएंसी हो जाती है और उनके खून में भी glucagon का लेवल कम होता है। Thank you so much dear viewers for watching MLT Hub with kamran. उम्मीद है ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।